नमस्कार दोस्तों, ShirshPrasidh Pictures चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज बात करते हैं हम बूचा फिल्म की स्क्रिप्ट की। तो दोस्तों, मुझे मेरे कमेंट्स में कई लोगों ने पूछा है कि स्क्रिप्ट किसने लिखी है, तो स्क्रिप्ट मैंने ही लिखी है। और सबसे पहले मैंने शॉर्ट स्टोरी लिखी थी, जो बाद में उसके ऊपर मैंने बुचा फिल्म बनाई। तो दोस्तों, एक समय पे मैं सिर्फ शॉर्ट स्टोरीज लिखा करता था। जब मैं पृथ्वी थिएटर ज्वाइन किया था तो वहाँ पे एज ए वॉलंटियर मैं काम करता था। तो मुझे दो महीना काम करने का मौका मिला था एज ए वॉलंटियर। तो वहाँ पे नवंबर दिसंबर में शायद ऐसा कुछ था जो म्यूजिकल फेस्टिवल हुआ करता था। तो मैंने वहाँ दो महीने काम किया और उसी दौरान मुझे एक ग्रुप मिला मानव कौल का, अरण्या ग्रुप। तो वो ग्रुप मैंने ज्वाइन किया और प्रोडक्शन का काम संभालता था। तो उसी दौरान जब मैं पृथ्वी में काम करता था तो जब मुझे वक्त मिलता था तो मैं शॉर्ट स्टोरीज लिखा करता था। जैसे घर पे आया मैं तो फुर्सत में शॉर्ट स्टोरीज लिखा करता था। तो इस तरह से कई सारे शॉर्ट स्टोरीज की मेरे पास कलेक्शंस एक होने लगी, बनने लगी। तो उनमें एक स्टोरी थी बूचा भी। तो बॉम्बे में रहते हुए जो कुछ मैं ऑब्जर्व करता था, देखता था, तो उसके ऊपर भी कहानियाँ मैं लिखता था। और क्या होता है कि जब कोई भी कहानी लिखेंगे तो लिखते लिखते और जहन में यानी कि आपके दिमाग में कई सारी चीज़ें और भी आइडियाज़ आने लगते हैं। तो मेरा बचपन जो है गांव में बीता है, तो गांव के भी कई सारी चीज़ें थी, कई सारी यादें थी। तो मुझे लिखते लिखते कुछ आइडिया गांव से भी आ जाता था कि अच्छा ये भी इस पे भी लिख सकता हूँ। तो उसी दौरान मुझे लिखते हुए बूचा का आइडिया आया। तो एक गांव में एक बच्चा था बूचा, तो सभी बच्चों के साथ वो भी खेलता रहता था। तो एक अनाथ बच्चा था। तो वहाँ से मुझे एक आइडिया आया। अब क्या है कि शॉर्ट स्टोरी तो मैंने लिख ली थी, लेकिन उसको फीचर फिल्म में लिखना एक बहुत ही बड़ा काम है और बिल्कुल ही अलग काम है, क्योंकि शॉर्ट स्टोरी लिखने का जो फॉर्मेट वो अलग होता है और फीचर फिल्म को लिखने का फॉर्मेट अलग होता है। और वहाँ पे शॉर्ट स्टोरी में तो आप एक शॉर्टकट पूरी कहानी आप लिख देते हैं, लेकिन स्क्रीन प्ले में आपको डिटेलिंग में जाना पड़ता है, एक एक चीज़ कर आपको कह कर दिखाना पड़ता है। मैं बहुत सारी फिल्में देखा करता था और वर्ल्ड सिनेमा की बहुत सारी फिल्में मैंने देखी उस दौरान। तो कई सारी फिल्में देखी तो मुझे दिमाग में आया कि अच्छा ऐसी भी फिल्में बनती हैं, इस तरह का भी सिनेमा होता है। तो जिस तरह की मैं रियलिस्टिक कहानी जो लिखता हूँ, सोचता हूँ और जिस तरीके से मैं फिल्म बनाया या बनाना चाहता हूँ, तो मुझे एक बड़ा ही एनर्जी मिला, एक सपोर्ट मिला, एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हुआ, या कह सकते हैं और कॉन्फिडेंस बढ़ा कि चलो इस तरह का सिनेमा भी दुनिया में बनती है, तो मैं जो काम कर रहा हूँ वो सही है, मतलब इस तरह का सिनेमा भी हम बना सकते हैं। तो सिनेमा देखने के साथ साथ राइटिंग से रिलेटेड जो कई सारी किताबें थी वो मैंने इकट्ठा की, चाहे वो अमेरिकन ऑथर्स की लिखी हुई हो, चाहे यहाँ की इंडियन बुक्स हो। तो मैं इस तरह किताबें डिटेलिंग में पढ़ता और सिनेमा को सीन वाइज स्टडी करता और इस तरह से ही पढ़कर, लिखकर, देखकर मैं धीरे धीरे स्क्रीन प्ले जो है वो लिखना सीखा।
तो बूचा फिल्म मुझे लिखने में करीब मुझे दो साल लगभग लग गए और दो साल में मैंने इसका सातवां ड्राफ्ट पूरा किया, क्योंकि कोई सिखाने वाला था नहीं और यहाँ इंडस्ट्री का आपको दस्तूर पता ही है कि जल्दी कोई मौका देता नहीं। तो मैं खुद ब खुद अपना सब कुछ करना शुरू किया और जो भी मैं ऑब्जर्व करता था वो लिखता था। और फिर मैंने राइटिंग की जो फॉर्मेट होती है, किस तरह से लिखी जाती है, वो सब मैंने फिर सीखना शुरू किया और फिर उसको उस फॉर्मेट में जो मेरी शॉर्ट स्टोरी थी उसको फिर एक लॉन्ग स्टोरी के फॉर्मेट में लिखना शुरू किया। उसमें फिर कई तरह के कैरेक्टर्स डाले और फिर धीरे धीरे इस तरह से एक सीखना मेरा शुरू हुआ। तो इस तरह से मैंने फिर बूचा फिल्म की, तो इधर मैं अपना सिनेमा देखना और राइटिंग से जुड़ी हुई किताबों को पढ़ना और एक तरफ बूचा की filmscript लिखना, तो ये दोनों साथ साथ मेरा ये चलता रहा। तो इसलिए मुझे इतना वक्त लगे लिखने में। तो इस तरह से मेरी बूचा film ki script जो है वो पूरी हुई। तो दोस्तों, आने वाले आगे के वीडियोज़ में और भी कुछ नई जानकारी मैं लेकर आपके लिए आऊँगा और बूचा फिल्म से जुड़ी ही कई तरह की जो किस्से हैं या सेट से जुड़ी हुई बातें हैं वही मैं आपसे साझा करता रहूँगा। तो दोस्तों, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।